लेकिन अगर पेरेंट्स ही ऐसे हैं जो कह रहे हैं भाई हमारी जिम्मेदारी नहीं है, अपने आप पढ़ाओ, HOMEWORK क्यों दे रहे हो, पहले ही बहुत काम रहता है बच्चों के पास। कई सारे ट्यूटर ने मेरे से सवाल किया था कि मैम हम बच्चों को ट्यूशन में HOMEWORK देते हैं और बच्चे वो HOMEWORK कंप्लीट करके नहीं लेके आते हैं, और जब उनके पेरेंट्स को बोलते हैं तो पेरेंट्स को ये बोलते हैं कि ये हमारा काम नहीं है। देखो आज के टाइम में क्या है ना, बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं जो चाहते हैं कि उनके बच्चों का जो क्लास का काम है, जो उनको क्लास में पढ़ाया गया, स्कूल में पढ़ाया गया वो, प्लस जो स्कूल से HOMEWORK मिला है वो सारी चीज़ें भी मतलब ट्यूशन में ही जो ट्यूशन टीचर है वही कराए। तो ऐसे में उनसे ये उम्मीद रखना कि वो बच्चों को ट्यूशन के HOMEWORK के लिए बोलेंगे, यही बेकार है। उम्मीद ही नहीं करनी चाहिए ऐसे पेरेंट्स से। तो कुछ पेरेंट्स तो होते हैं जो बच्चों की पढ़ाई को लेके बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं, अच्छे से सोचते हैं और वो खुद से इन चीज़ों के बारे में सोचते हैं कि बच्चों को क्या HOMEWORK मिला है, कब कराना है, क्या कराना है, वो सारी चीज़ें देखते हैं। लेकिन आज के टाइम में मोस्टली पेरेंट्स ऐसे हैं जो बच्चों की पढ़ाई को पूरी तरीके से स्कूल और ट्यूटर के ऊपर छोड़ देते हैं। कई बार ऐसे केस में ना पेरेंट्स की भी गलती नहीं होती। अगर पेरेंट्स दोनों ही वर्किंग हैं तो पूरा दिन ऑफिस में रहने के बाद उनकी इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो बच्चों को पढ़ा सके। तो ऐसे केस में तो चलो हम मान सकते हैं कि ठीक है, पेरेंट्स के पास टाइम नहीं है। कुछ पेरेंट्स जानबूझ के लापरवाही करते हैं, तो ऐसे में हम क्या करें, बच्चों को HOMEWORK देना छोड़ दें? ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर हम HOMEWORK नहीं देंगे या बच्चों को हम खुद से करने के लिए चीज़ें नहीं देंगे तो हमें बच्चों की ग्रोथ का कैसे पता चलेगा, हमें कैसे पता चलेगा जो हमने सिखाया है वो बच्चों को समझ में आया भी है कि नहीं आया। आज मैं आपको कुछ बेसिक बेसिक सी चीज़ें बताऊंगी कि आपको क्या करना चाहिए अगर बच्चे ट्यूशन का HOMEWORK कंप्लीट करके नहीं ला रहे हैं तो। अगर आपके साथ भी ऐसी दिक्कत है तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लगातार मेरे चैनल पर आते रहती हैं। बच्चे HOMEWORK क्यों नहीं करके लाते, कारण मैंने आपको बता दिया। ज़्यादातर केस में पेरेंट्स ही अवेयर नहीं होते हैं HOMEWORK को लेके, और बच्चे तो खुद ही पढ़ना नहीं चाहते, लापरवाही दिखाते हैं। छोटे बच्चे होते हैं, उनको उतनी वैल्यू नहीं पता पढ़ाई की, तो वो बच्चे इस वजह से HOMEWORK नहीं करते। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले बच्चे से ही बात करनी है कि बेटा आपने ये HOMEWORK क्यों नहीं किया। यानी सबसे पहले फाइंड the reason, कारण पता कीजिए कि बच्चे ने HOMEWORK क्यों नहीं किया है। बच्चा आपको या तो कुछ कारण बताएगा कि हम कहीं चले गए थे घूमने, या मुझे ध्यान नहीं रहा, या हम सो गए थे, या मैं टीवी देख रहा था, या मेरे स्कूल का बहुत काम था, कुछ तो कारण बताएगा। या फिर बच्चा कुछ कारण नहीं बताएगा, बिल्कुल चुप हो जाएगा। तो ऐसे में आप समझ लेना कि बच्चे को याद नहीं रहा और बच्चे ने जानबूझ के नहीं किया। अब अगला स्टेप जो आपको लेना है वो आपको अपने विवेक के हिसाब से लेना है, अपनी समझ से लेना है। अगर वो पेरेंट्स बच्चे के ऐसे हैं जो आपको पता है पूरी तरीके से वो स्कूल और ट्यूशन के ऊपर उन्होंने अपना बच्चा छोड़ा हुआ है, तो ऐसे पेरेंट्स को तो कॉल करके बताना एकदम मतलब फिजूल है, कोई मतलब ही नहीं है बताने का। लेकिन अगर पेरेंट्स ऐसे हैं जो एक्चुअली में बहुत ज़्यादा कंसर्न है अपने बच्चे की पढ़ाई को लेके, आप उनको एक मैसेज ज़रूर डालिए कि मैंने ये HOMEWORK में दिया था और आज ही आपका बच्चा ये HOMEWORK नहीं करके लेके आया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप दो डिसीजन ले सकते हो, पेरेंट्स को बता भी सकते हो, नहीं भी बता सकते हो, डिपेंड करता है कि पेरेंट्स कैसे हैं। उसके बाद आपने कारण पता कर लिया। अगर कोई जेन्युइन कारण है कि भाई बच्चा कहीं घूमने चला गया था, या तबीयत ठीक नहीं थी, या पेरेंट्स घर पे नहीं थे, या कुछ भी और कोई भी अगर रीज़न है, या स्कूल में कोई और एक्स्ट्रा एक्टिविटी थी जिसकी तैयारी बच्चा कर रहा था, तो ठीक है, उसको आप फिर जाने दीजिए, कोई बात नहीं। थोड़ा सा समझा के और फिर बोल दीजिए कि अगली बार ये HOMEWORK आप ज़रूर करके लेके आना, जब भी HOMEWORK दूँ आपको करके लेके आना है।
अब अगर पेरेंट्स ऐसे हैं कि जो कंसर्न है तो डेफिनेटली वो अगली बार ज़रूर ध्यान रखेंगे और आगे से HOMEWORK आपका होके आता रहेगा। लेकिन अगर पेरेंट्स ही ऐसे हैं जो कह रहे हैं भाई हमारी जिम्मेदारी नहीं है, अपने आप पढ़ाओ, HOMEWORK क्यों दे रहे हो, पहले ही बहुत काम रहता है बच्चों के पास, अगर पेरेंट्स इस तरीके से बोल रहे हैं तो आपको यहाँ पे लेना है पॉइंट नंबर 2। इसके लिए आप क्या कर सकते हो, इसके लिए आप बच्चों को ही उसकी वैल्यू समझाओ कि देखो बेटा आप HOMEWORK करोगे तो मुझे पता चलेगा कि आप कितना अच्छे चीज़ें समझ रहे हो, आपको चीज़ें अच्छे समझ में आएंगी, आप एग्जाम में अच्छा करोगे, आपके मार्क्स अच्छे आएंगे, आप टॉप करोगे, ये सारी चीज़ें। यानी बच्चों को आप पॉजिटिव तरीके से चीज़ों को समझा सकते हो कि HOMEWORK की क्या वैल्यू है। ठीक है, जब बच्चे को वैल्यू समझ में आ जाएगी तो बच्चा खुद से भी वो चीज़ें करेगा और अपने पेरेंट्स को भी वो बताएगा कि ये HOMEWORK मिला है, अब मेरे से नहीं हो रहा है या हो रहा है, जो भी चीज़ें हैं वो पेरेंट्स को भी उसमें इन्वॉल्व ज़रूर करेगा। तो आपको बच्चे का ही माइंड मेकअप करना है, क्योंकि बच्चे कच्ची मिट्टी के बने होते हैं, उनको आप जैसे चीज़ें समझाओगे ना बच्चे समझ जाएंगे। तो आप प्यार से बच्चों को ही समझाओ कि आपको ये HOMEWORK करके लाना है या मैंने आपको ये HOMEWORK क्यों दिया था। ठीक है, नेक्स्ट चीज़ जो आप कर सकते हो वो क्या है कि जब भी कोई बच्चा HOMEWORK कंप्लीट करके लाए, स्पेशली ऐसा बच्चा जो ज़्यादातर HOMEWORK नहीं करके लेके आता है लेकिन आपके समझाने से आज वो HOMEWORK करके लेके आया है, ऐसे बच्चे के लिए स्पेशल तौर पे बता रही हूँ। बाकी आप ये चीज़ अपने ट्यूशन में सभी बच्चों के साथ में कर सकते हैं। मैंने ये चीज़ अपने ट्यूशन में अप्लाई की थी और इसका मुझे बहुत बेनिफिट हुआ था, बच्चे बहुत ज़्यादा इससे मोटिवेट हुए थे। क्या कर सकते हो आप कि आपको बच्चों के लिए ना क्लैप करवानी है। बच्चा जैसे HOMEWORK करके लेके आया, अच्छे से करके लाया, थोड़ा बहुत गलत भी करके लाया, उस केस में भी आपको क्लैप करवानी है, उसका अप्रिशिएशन देना है और आप उसको स्टार्स दे सकते हो। और आप ऐसा कर सकते हो कि जो बच्चे के 10 स्टार पूरे हो जाएंगे उसको हम एक चॉकलेट देंगे या उसको हम एक्स्ट्रा ट्रीट देंगे, कुछ भी इस तरीके का मतलब आप कर सकते हो। तो आप बच्चों को उसके हर HOMEWORK कंप्लीशन पे 1 या 2 स्टार जो भी आप बनाना चाहें अपने हिसाब से आप रूल्स बना सकते हो। इससे बच्चों को बहुत मोटिवेशन होता है कि कौन पहले अपने 10 स्टार्स पूरे करता है। इस तरीके से ना बच्चों में एक अलग तरीके का हेल्दी कंपटीशन होता है। तो वो चीज़ें आप डेफिनेट तौर पे कर सकते हो। आप देखना इंस्टेंट इसका रिजल्ट आपको मिलेगा, बच्चे खुद से अपनी पढ़ाई को लेके बहुत ज़्यादा कंसर्न हो जाएंगे। और जब बच्चे खुद पढ़ाई के लिए कंसर्न रहेंगे तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, सिर्फ बच्चों को एक बार समझाना है, फिर बच्चे खुद से सारी चीज़ें करने लग जाएंगे। इसके अलावा एक और नेक्स्ट चीज़ ऐसे बच्चों के लिए जिनके पेरेंट्स ने बिल्कुल ही आपके ऊपर ही बच्चे को छोड़ दिया है कि नहीं आपको HOMEWORK देना ही नहीं है, तो ऐसे में आप क्या करोगे, मान लीजिए आप 10 बच्चों को एक साथ ट्यूशन पढ़ा रहे हो, 8 बच्चों के पेरेंट्स बोल रहे हैं कि हाँ भाई HOMEWORK दो हम करवाएंगे या हमें देखना है आप क्या करवाते हो, बच्चे भी तैयार है करके लेके आते हैं HOMEWORK. अब 2 बच्चे बचे, उनका आप क्या करोगे, तो ऐसे बच्चों को आप रोक के वहीं पे आप HOMEWORK करवा सकते हो। यानी कि जैसे आपकी ट्यूशन क्लास खत्म हो गई तो उन बच्चों को आप और 10 मिनट के लिए एक्स्ट्रा रोको और HOMEWORK करवा दो। ये चीज़ आप एज अ पनिशमेंट भी बच्चों को दे सकते हो। जो बच्चे ज़्यादातर HOMEWORK स्किप करते हैं लेकिन पेरेंट्स बोल रहे हैं कि इसने हमें बताया नहीं है या हमें पता नहीं था, इस तरीके की अगर चीज़ें बच्चे कर रहे हैं, घर पर नहीं बता रहे हैं या खुद से नहीं करके लेके आ रहे हैं, तो आप उन्हें 10-15 मिनट एक्स्ट्रा बिठा के रखो। एक दो बार आप बिठा के रखोगे ना, अगली बार उनको खुद सारी चीज़ें याद आ जाएंगी HOMEWORK करने के लिए। ठीक है, तो ये छोटे छोटे से स्टेप्स आप ले सकते हो। क्या क्या बताया मैंने, आप पेरेंट्स से बात ज़रूर कीजिए। पेरेंट्स अगर चाहते हैं कि HOMEWORK दिया जाए तो डेफिनेटली बच्चों को HOMEWORK दीजिए और बच्चे को उस चीज़ के लिए प्रेरित कीजिए। HOMEWORK करने के लिए आप उसको प्रेरित कीजिए, मोटिवेट कीजिए कि आपको HOMEWORK क्यों करना है, इसकी क्या वैल्यू है।
तीसरा, बच्चों को छोटे छोटे रिवार्ड्स दीजिए, उससे भी बच्चों को बहुत अच्छा लगता है। चौथा, बच्चों को आप extra time as a punishment भी आप उनसे HOMEWORK करवा सकते हैं। ये चीज़ें करके डेफिनेटली बच्चों को खुद बहुत अच्छा लगेगा और वो अपना HOMEWORK खुद से करने लग जाएंगे। फ्रेंड्स, ये जो टिप्स थे ये मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से थे। अगर आप ट्यूशन पढ़ाते हैं तो आप क्या क्या चीज़ें करते हैं बच्चे से HOMEWORK कंप्लीट करवाने के लिए, कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।